गाइस अभी आप जो ऑर्डर देख रहे हैं यहाँ पर बायर का नेम देखिए, बायर नेम की जगह एक ईमेल एड्रेस है और बेसिकली उसमें Amazon डॉट कॉम लास्ट में देखिए एडेड है, ठीक है। और इस, इस बायर से मुझे टोटल 5 ऑर्डर आए और ये सारे ऑर्डर Fake Order है। जैसे यहाँ पर अगर मैं आपको क्लिक करके दिखाऊं तो यहाँ पर फ्रिक्वेंटली इस आईडी से Fake Order आते हैं और सारे ऑर्डर्स आप देखिए और यहाँ पर आरटीओ हो जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी आरटीओ और Fake Order के बारे में बात करने वाले हैं और इजी शिप से कैसे ये कनेक्टेड है ये हम बात करेंगे।
So hey guys, welcome to e-commerce talk YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Amazon पे मिलने वाले Fake Orders के ऊपर बात करने वाले हैं। ये Fake Orders क्यों आते हैं और Amazon Easy Ship से ये कैसे रिलेटेड है, ये हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों जब भी आप Amazon पे सेल करते हैं, इजी शिप के थ्रू अगर सेल कर रहे हैं, तो जो भी ऑर्डर्स आपको मिलते हैं उसको आपको शेड्यूल करना होता है। शेड्यूल करते समय आपको प्रोडक्ट का dimension, वेट ये फिल करना होता है। अब कई बार क्या होता है गाइस, जब हमारा प्रोडक्ट का वेट मान लीजिए 600 ग्राम या 700 ग्राम है और उसको हम 500 ग्राम डाल के शेड्यूल कर देते हैं, तो क्या होता है, पिकअप भी हो जाता है, कहीं बीच में चेक भी नहीं होता है और वो कस्टमर को डिलीवर्ड भी हो जाता है। तो सेलर को लगता है कि क्यों ना हम 600 या 700 ग्राम जो प्रोडक्ट है उसको 500 ग्राम में ही शेड्यूल कर दें और उससे हमारी शिपिंग कॉस्ट भी सेव होगी, हमें एक्स्ट्रा पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। तो ऐसे में गाइज यहीं पे आपसे गलती हो जाती है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट का वेट 500 ग्राम आप डाल के शेड्यूल कर रहे हो, जबकि उसका वेट एक्चुअल में ज़्यादा है या dimension आप जो डाल रहे हैं उससे ज़्यादा है, तो आपको आगे इन फ्यूचर में जो कस्टमर कस्टम रिपोर्ट है वहाँ पर वेट हैंडलिंग का जो ऑडिट रिपोर्ट है वो आता है, वहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा फी है वो आपको पे करना पड़ता है। अब बात यहाँ पर ये आती है, आखिर Amazon को कैसे पता चल जाता है कि यहाँ पर हम एक्स्ट्रा वेट या फिर एक्स्ट्रा dimension डाल के प्रोडक्ट को शिप कर रहे हैं, क्योंकि प्रोडक्ट तो पूरा टाइम कुरियर में ही रहता है। तो गाइज यहीं पे Fake Order का कॉन्सेप्ट आता है। अब यहाँ पर क्या है कि Amazon फ्रिक्वेंटली आपके हर एएसआई में Fake Order करता है। Fake Order से मतलब ये कि Amazon के एम्प्लॉयज़ आपके एएसआई को पे ऑर्डर करेंगे और ऑर्डर करने के बाद उनका जो ऑफिस है वहाँ पे वो मंगवाते हैं और वहाँ पे आपके प्रोडक्ट का dimension चेक होता है। अगर आपने जो dimension आप रेगुलर डाल के यहाँ पर शिप कर रहे हो वो dimension नहीं मिलता है या फिर उससे ज़्यादा प्रोडक्ट वेट ज़्यादा मिलता है, तो फिर क्या करते हैं, उस मंथ में आपने जितना भी उस एएसआई के ऊपर ऑर्डर किया है, जितने भी ऑर्डर गए हैं आपके, उसके ऊपर वो एक्स्ट्रा चार्ज जो भी बन रहा है वो डाल के आपको ये फ़ी पेनल्टी के रूप में देना पड़ता है। और ये इसका रिपोर्ट आपको कस्टम रिपोर्ट में मिल जाएगा, वेट ऑडिट रिपोर्ट के नाम से ये रिपोर्ट आपको जनरेट होता है। और ये जो ऑर्डर्स है गाइज ये बेसिकली वो चेक करते हैं और फिर आरटीओ हो जाता है। अगर आप देखेंगे, मैं आपको दिखाऊं सेलर पैनल पे, देखिए ये जो ऑर्डर्स है ये ईमेल एड्रेस है Amazon डॉट कॉम, ठीक है। यहाँ पर M test four at the rate Amazon dot com ये ईमेल एड्रेस है बेसिकली कस्टमर नेम की जगह पे, और इसी ईमेल से मुझे ऑर्डर आते हैं। इस तरह के अमेजोन के बहुत से हो सकते हैं ईमेल एड्रेस होंगे जहाँ पर वो अलग-अलग सेलर के लिए यूज करता होगा, लेकिन मुझे इसी ईमेल एड्रेस से ऑर्डर्स आते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पर 5 ऑर्डर आए और 5 जितने भी ऑर्डर है सब आरटीओ हो गए और ये सारे अलग-अलग ए एस आई हैं। तो अमेजोन फ्रिक्वेंटली ये चेक करते रहता है कि आप सही dimension डाल के शेड्यूल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आप सही वेट डाल के शेड्यूल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ये चेक करने के लिए अमेजोन की तरफ से ये Fake Orders आते हैं। अगर आपको लगता है कि अगर आप कम ऑर्डर शिप कर रहे हैं तो आपको लगता है कि इस ईमेल एड्रेस से मुझे ऑर्डर आए तो मैं क्या करूँगा कि सही dimension डाल दूंगा, लेकिन आप जो फ्रीक्वेंटली पास्ट में जो डाल रहे हैं वो भी अमेजोन चेक करता है। तो इसलिए ये Fake Order आते हैं। तो आपको सही dimension डाल के यहाँ पर शिप करना है तो आपको यहाँ पर पेनल्टी नहीं लगेगी। तो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही, जहाँ हमने देखा कि अमेजोन जो Fake Order करता है वो क्यों करता है और ये Fake Order किस नेम से आते हैं, और इसका सोल्यूशन यही है कि आप सही dimension डाल लीजिए और ये Fake Order आपको आते ही रहेंगे क्योंकि अमेजोन फ्रिक्वेंटली जो है वो चेक करता रहता है। इसका कोई भी आपको एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ेगा क्योंकि अमेजोन में आरटीओ का जो भी, अ, शिपिंग चार्ज है वो 45 डेज के अंदर आपको रिएम्बर्समेंट मिल जाता है। सो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही, जहां हमने देखा कि इजी शिप के जो ऑर्डर्स आप शेड्यूल करते हो उसमें आपको वेट हैंडलिंग फी, वेट हैंडलिंग जो भी आप डालते हो वो आपको सही से डालना है और ये Fake Orders क्यों आते हैं। आज का वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।